साथियों नमस्कार, आप मेरी वीडियो के टाइटल और यह थंबनेल देख करके समझ गए होंगे कि हम किस मुद्दे पर बात करने वाले हैं। जी हाँ, shala siddhi की नया पासवर्ड कैसे बनाएं के लिए ओटीपी की आवश्यकता होती है। यदि ओटीपी याद नहीं है या फिर मोबाइल में ओटीपी नहीं आ रहा है तो हमको वहाँ ओटीपी कैसे प्राप्त करना है ताकि हमारा जो नया पासवर्ड है वो बना सके। साथियों, इस समस्या के समाधान करने के लिए हमें बहुत कुछ मेहनत करना पड़ा, बहुत कुछ जानकारी जुटाना पड़ा, तब जा कर के मैं shala siddhi की जो ओटीपी वाली समस्या है उसका समाधान लेकर के आया हूँ। साथियों, टेक्निकल टीम हमेशा आपकी समस्याओं को सुलझाने के लिए लगा हुआ है, निरंतर प्रयास कर रहे हैं। तो ऐसे में साथियों, यदि यह जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी लेटेस्ट जानकारी के लिए सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए साथ शुरू करते हैं। मैं शिव कुमार साहू। अब इसके लिए साथियों आपको सबसे पहले आपको जाना होगा अपने ब्राउजर में, और ब्राउजर में जाने के बाद यहाँ पर shala siddhi की जो वेबसाइट इसमें आ जाएंगे। अब नया पासवर्ड बनाने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर फॉरगॉट पासवर्ड यहाँ पर क्लिक करते हैं। अब जैसे ही फॉरगॉट पासवर्ड करते हैं आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देता है। पहला है with pin OTP, get pin OTP, forgot pin OTP. यदि आपको ओटीपी मालूम नहीं है तो आप यहाँ पर गेट पिन ओटीपी से फॉरगॉट करने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन अभी हो क्या रहा है, जैसे हम यहाँ पर डाइस कोड, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वगैरह डाल रहे हैं, गेट पिन ओटीपी कर रहे हैं, लेकिन हमारे मोबाइल में मैसेज नहीं आ रहा है। तो ऐसे में साथ जो हमने पहले बार पंजीयन किया था उस समय जो हमको ओटीपी मिला था, हमेशा वही ओटीपी आपके लिए काम आएगा। तो यहाँ जो ऑप्शन दिया है विथ पिन ओटीपी, इसमें उस पुराने वाले पिन ओटीपी को डालेंगे, डाइस को डालेंगे, फिर सबमिट करके आगे अपना पासवर्ड बना सकते हैं। अब आपके पास अब पिन ओटीपी नहीं है तो उसको प्राप्त करने के लिए कैसे करें, तो साथियों यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा। सबसे पहले आपके संकुल लॉगिन में जिस प्रकार से आपने स्कूल के लिए डाटा भरने के लिए पंजीयन किया था, उसी प्रकार से आपको सीएससी के माध्यम से अपने संकुल का यूजर आईडी बनाना होगा। आप संकुल की आईडी और पासवर्ड को लॉगिन करने के बाद आपकी शाला की जो पुराना पिन ओटीपी है उसको प्राप्त कर सकते हैं। याद रखेंगे यहाँ पर आपके जो संकुल की आईडी पासवर्ड है shala siddhi के लिए, यदि अभी तक आपके संकुल के आईडी पासवर्ड नहीं बनाए हैं तो अपने सीएससी से कहिए कि नया बना ले, फिर उसी आईडी पासवर्ड के द्वारा उसको अपने स्कूल की जानकारी मांगे, फिर उसका उपयोग करके आप अपनी शाला की जानकारी भर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर उदाहरण दे देता हूँ, मैंने अपने संकुल का यूजर आईडी और पासवर्ड प्राप्त कर लिया है और उसके माध्यम से मैं आपको उदाहरण देकर बता देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर लॉगिन करने वाला ऑप्शन है, तो लॉगिन करने का ऑप्शन है यूजर आईडी पासवर्ड, तो यहाँ पर मैं अपना संकुल का आईडी और पासवर्ड फिल करता हूँ।
तो साथियों, यहाँ पर मैंने अपनी संकुल की जो आईडी पासवर्ड है उसका उपयोग करके यहाँ पे लॉगिन किया है, वो आपको बताने के लिए कर रहा हूँ मैं। अब यहाँ पर कुछ मेनू दिया हो, इसको ध्यान देंगे। पहला दिया होम दिया है, मैनेज यूजर दिया है, मैनेज यूजर्स दिया है, उसके बाद है manage school data, data entry for school, इस प्रकार से ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो आपको यहाँ पर जाना होगा मैनेज यूजर्स, जो तीसरे नंबर के ऑप्शन इसमें आपको जाना है। और यहाँ जाने के बाद और यहाँ जाने के बाद आपको फिर यहाँ पर स्टेट, डिस्ट्रिक्ट है, अपना ब्लॉक है, क्लस्टर है, यहाँ चुनने के लिए ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर आप सारा जानकारी चुन लेंगे अपने क्लस्टर का, जैसे कि छत्तीसगढ़, गरियाबंद, गरियाबंद मैंने यहाँ पर चुन लिया है। अब आप अपने संकुल के जिस स्कूल की ओटीपी पिन जानना चाहते हैं वो यहाँ पर विलेज के ऑप्शन में जाकर के विलेज को चयन करना है। जैसे मैं यहाँ पर चयन कर लेता हूँ। अपना विलेज चयन करने के बाद यहाँ पर स्कूल चयन करने का ऑप्शन आएगा। इसमें जैसे सेलेक्ट करेंगे फिर आपकी जो विलेज है उसमें कितने स्कूल है उसका नाम यहाँ पर शो हो जाएगा। तो जिस स्कूल का आप यहाँ पर देखना चाहते हैं उसको क्लिक करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन दिया हुआ है, इस सर्च के ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे। जैसे सर्च के ऑप्शन में क्लिक करेंगे यहाँ पर देखेंगे शाला की जानकारी यहाँ पर शाला की जानकारी यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर डाइस कोड है, यहाँ पर संस्था का जो प्रधान है उसका नाम है, मोबाइल नंबर है। यदि आपने ईमेल आईडी डाला हुआ है तो यहाँ पर ईमेल आईडी आएगा, यदि नहीं है तो यहाँ पर कोरा रहेगा। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे पिन ओटीपी, तो यहाँ जो पिन ओटीपी है इसको आपको प्राप्त कर लेना है और इसी पिन ओटीपी के माध्यम से आपको फिर से नया पासवर्ड बनाना है। अब पिन ओटीपी के माध्यम से नया पासवर्ड बनाने के बाद आप अपने shala siddhi की वेबसाइट में लॉगिन कर लेंगे और अपनी शाला की जानकारी को फिर पूर्ण कर पाएंगे। तो साथियों, यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अन्य शिक्षक साथियों को भी बताएं ताकि वो भी अपनी स्कूल की समस्या समाधान कर सके। तो ठीक है साथियों, आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।